हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। मेरी माता पिता और बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श, मेरे छोटे भाई बहन को ढेर सारा प्यार। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। और मॉर्निंग का टाइम है तो आप सभी को मेरे तरफ से गुड मॉर्निंग। और चाय वगैरह लेने के बाद बच्चे लोग के साथ बस जो भी टाइम हो जाता है बच जाता है, क्योंकि दिन भर तो काम में ही लगे रहते हैं। तो थोड़ा सा बच्चे लोग अपना खेल रहे थे, बैठना देखते हैं माँ हैं तो बच्चे लोग अपना थोड़ा बहुत जिद करते हैं। वो गोद में सोने का जिद कर रहा था सौरभ, उसके बाद सृष्टि, वो लोग आपस में झगड़ते रहते हैं इस तरह से। अगर थोड़ा सा भी बैठते देखते हैं तो बस आ गए थे थोड़ा सा बाहर। तो तोरई का फूल आज हम तोड़े हैं, जो कि नेनुआ भी बोलते हैं हम लोग, और उसको तोड़े हैं तो उसका बनाएंगे आज सब्जी, क्योंकि मॉर्निंग में सन्नाटा सा रहता है बाहर, तो हमने कहा फूल थोड़ा सा तोड़ लेते हैं, क्योंकि आज मुझे इसका साग बनाना है और बहुत ही टेस्टी लगता है इसका साग खाने में। तो आप लोग वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर करिएगा। और चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को हमने कल शेयर भी किया था, जो दरवाज़ा लगा है तो एक बार इसमें पेंट हो चुका है, जो कि सृष्टि ही की है। और इसके बाद से देख सकते हैं थोड़ा बहुत अभी एक बार इस पर पेंट और लगवाना है। तो बस यहाँ थोड़ा सा सफाई कर रहे हैं, क्योंकि कल पूरा दिन निकल गया था पर हम यहाँ का झाड़ू नहीं दे पाए थे और मॉर्निंग से ही मिस्त्री लगे थे। और यहाँ आसपास पेड़ पालो ज़्यादा हैं तो बहुत ही रोज़ के रोज़ यहाँ पत्तियाँ वगैरह कचड़े हो ही जाते हैं फ्रेंड्स, तो रोज़ ऐसे ही कचरा यहाँ से निकलता है। तो बस कल मिस्त्री लगे थे तो कुछ और भी, क्योंकि यहाँ देख सकते हैं सेट कर रही थी मैं, जो दरवाज़ा था तो वो बंद नहीं हो रहा था, क्योंकि बीच से इतना ईंट हटाना पड़ा मुझे, तो बस उसी को मैं लिपाई कर रही हूँ, क्योंकि ईंट यहाँ से हट गया है तो मिट्टी सा दिख रहा है खाली खाली सा, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। तो हमने कहा इसको पहले आज मिट्टी से लिपाई थोड़ा सा कर देते हैं, इसके बाद से फिर एक बार लिपाई करेंगे, क्योंकि आज है शुक्रवार तो अच्छा दिन है। तो हमने कहा थोड़ा सा आ, जैसे मेन गेट है तो यहाँ लिपाई करना चाहिए। और दीपावली की सफाई चल रही है अभी, जो भी कुछ थोड़ा बहुत सामान मेरे घर में जो सामान सफाई चल रहा था उस सामान अभी थोड़े बहुत फैले पड़े हैं, तो उसको भी समेटना है, दोनों रूम का भी और इधर का भी काफ़ी सारा सफाई करना है। तो थोड़ा बहुत झाड़ू आसपास ही हमने दिया है, इसके बाद से सामने तक नहीं गए हैं झाड़ू लेके, क्योंकि इतना टाइम भी नहीं है और धूप भी आ चुका है, देख सकते हैं। तो बस यहाँ से उठने के बाद सीधे किचन में ही जाना पड़ेगा नहाने के बाद, और बिना नहाए तो मेरा कोई काम हो ही नहीं सकता है किचन का। तो बस हमने कहा थोड़ा सा लिपाई कर देते हैं क्योंकि मिट्टी यहाँ का बैठ जाएगा और अभी कल ही ईंटा यहाँ से निकाला गया है तो मिट्टी उखड़ी उखड़ी सी दिख रही थी तो अच्छा नहीं लग रहा था। तो गोबर से लिपाई इसको कर देते हैं तो अच्छे से बैठ जाता है। और इसके बाद से फिर देखेंगे तो संडे को फिर कर देंगे क्योंकि संडे को धनतेरस भी है तो संडे को लिपाई फिर यहाँ थोड़ा सा कर ही देंगे। और अभी घर का धुलाई नहीं किए हैं, बाकी जो भी होता है जाला वगैरह सब साफ़ हो चुके हैं, सामान कुछ हम एडजस्ट भी कर चुके हैं, कुछ अभी एडजस्ट करना बाकी है, तो बस वही सब में लगे हैं इस समय। और प्लीज़ फ्रेंड्स अगर किसी का भी वीडियो छूट जा रहा है इस समय तो आप लोग प्लीज़ माफ़ करिएगा, हम जैसे ही खाली पाएंगे आप सभी का जो भी वीडियो छूटा होगा वो सब भी देख लेंगे, क्योंकि इस समय थोड़ा सा व्यस्त चल रहे हैं और जैसे जैसे टाइम मिलता जा रहा है वैसे वैसे आप लोगों के वीडियो पे भी आ जा रहे हैं। और शाम को रात को जैसे कि पहले देखते थे वैसे अभी भी देखते हैं, पर इतना ज़्यादा थकान हो जाता है कि नींद कब आ जाता है, मोबाइल चलता ही रहता है और <laughs> मैं सो भी जाती हूँ, मुझे पता भी नहीं चलता है। और यहाँ थोड़ा सा लिपाई करना था तो हो भी चुका। नहाने के बाद आ गए हैं किचन में, यहाँ पानी मेरा खौल रहा है तो उसमें हम डाल देंगे ये जो फूल है, इसको अच्छे से धुल लिए थे, इसमें डाल देंगे। और थोड़ा सा क्योंकि इसको उबलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पानी हमारा खौल चुका है अच्छे से, तो बस इसको देख सकते हैं हो चुका है। और यहाँ से इसको गैस कर देंगे बंद। और इसके बाद से ये है हमारा मसाला जो हम डालने वाले हैं, थोड़ा सा धनिया मिर्च और जो सरसों है काला वाला। तो अगर आपको बनाना होगा तो आप इसमें एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा कि सरसों आप अपने हिसाब से ही डालिएगा, क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा सब्जी, जितना हमारा फूल हो बस उसके अंदाज़ा से ही थोड़ा सा सरसों डालिएगा, क्योंकि थोड़ा सा कड़वा आने लगता है, तो बस इसीलिए बोल रहे हैं। और यहाँ पे तवे पे मैं बनाऊंगी क्योंकि थोड़ा सा ही मुझे बनाना था, तो बस तेल डालने के बाद हमने पंच फोरन डाल दिया है और इसको लाल करके बस मसाला इसमें डाल के भूज लेंगे। और बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि इस सीज़न में जो भी कुछ आते हैं सीजनी सब्जी तो खाना भी चाहिए और सेहत के लिए अच्छा भी होता है। आ, हर सब्जी को ट्राई करना चाहिए। तो बस मेरे आसपास यहाँ पे तुरई बहुत सारे हैं, तो मैंने कहा तुरई तो खा ही रहे हैं, तो एक बार हम क्यों ना फूल के साग बना के खाएं और बहुत ही टेस्टी लगता है। और रोटी चावल आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो दोपहर के लंच में हमने दाल चावल बनाया है, बस उसी पे थोड़ा सा ये सब्जी हो जाएगा, क्योंकि फूल तोड़ने में टाइम लग रहा था, थोड़ा सा ही हमने फूल तोड़ा है और बहुत ज़्यादा लेट हो जाता अगर मैं बहुत ढेर सारा अगर निकालती फूल तो। तो देख सकते हैं इतना सा आया है, तो बस इसको हम डाल के अच्छे से, और मसाला के साथ ही हमने नमक भी डाल दिया था उसमें मसाला भूनने के साथ। तो मसाला भून गया है अच्छे से। अब इसमें हम डाल के और अच्छे से मसल मसल के इसको चला देंगे और इसके बाद से थोड़ा सा पाँच मिनट पकने के बाद फिर इसको हम उतार देंगे। और बहुत ही खाने में टेस्टी बना था फ्रेंड्स। और अगर आप बनाइएगा तो सरसों का ख्याल ज़रूर रखिएगा क्योंकि कड़वा ना हो जाए थोड़ा सा, क्योंकि एक बार हम जो रेसिपी दिए थे आ, क्या बोलते हैं उसको, सनई का साग का, तो एक दीदी बोल रही थी कि कड़वा आ रहा था, तो वही सरसों अगर ज़्यादा क्वांटिटी में हो जाएगा तो बस वही कड़वा आने लगता है। तो आप इसका ध्यान दीजिएगा। देखिए बन गया है, बहुत ही टेस्टी बना था। और यहाँ पे हम lipai किए थे तो दिखा रहे हैं आप लोगों को, क्योंकि उस समय मैं दिखा नहीं पाई थी, जल्दी जल्दी में चली गई थी। तो यहाँ पे थोड़ा सा रंगोली का शेप भी दे दिए हैं, क्योंकि अभी इसको हम बनाएंगे जब रंगोली तो आप लोगों को ज़रूर दिखाएंगे, क्योंकि कच्चे मिट्टी में रंगोली कैसे बनाएं और वो रंगोली ख़राब भी नहीं होगा। आप लोग इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। यहाँ पे थोड़ा सा झाड़ू वाड़ू लगा के हमने साफ़ कर दिया है, पर यहाँ भी गोबर का लिपाई करना है और गोबर थोड़ा सा ही था इसलिए हमने यहाँ छोड़ दिया है। और आज टाइम भी नहीं था, मॉर्निंग में बहुत सारे काम हो जाते हैं और खाना भी बनाना पड़ता है, तो उसके लिए मुझे जल्दी जल्दी से इतना ही करके हटना पड़ा और बस इतना ही झाड़ू लगाए थे यहाँ। अभी मेरा स्टोर रूम बाकी है जिसमें मेरी डॉग रहती है और बच्चों का साइकिल वगैरह रहता है, तो देख सकते हैं यहाँ गाड़ी साइकिल और सौरभ आ चुका है स्कूल से और सनी जा रहा है अभी, क्योंकि बच्चों का एग्ज़ाम भी चल रहा है। और यहाँ मैं आ गई हूँ खाना खाने, तो बस थोड़ा सा खाना खा लेते हैं, इसके बाद से वीडियो का एडिटिंग करेंगे, अपलोड करेंगे और फिर आप लोगों से खाना खाने के बाद मिलते हैं। हाँ आ गए हैं किचन में फ्रेंड्स, चल रहे हैं जो भी कुछ है अभी यहाँ का सफाई कर लेंगे, क्योंकि खाना बना है तो थोड़ा बहुत छींटा वगैरह आ ही जाते हैं। अक्सर अगर तावे पे सब्जी बनता है तो ज़रूर तेल वगैरह का छींटा हो जाता है, तो इसको हम पहले साफ़ करेंगे। इसके बाद से थोड़ा बहुत बर्तन हो गया है तो उसको भी धुल लेते हैं और वीडियो का एंड कर देते हैं उससे पहले, क्योंकि ज़्यादा लेंथी वीडियो हो जाएगा। और प्लीज़ फ्रेंड्स अगर चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करिएगा, सपोर्ट करिए। और चलते हैं वीडियो का एंड कर लेते हैं, मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल। आज के लिए इतना ही, bye bye, thank you video देखने के लिए।